ट्रैफिक मिलना तो आजकल बड़ा नॉर्मल है, बट ये कोई नॉर्मल ट्रैफिक नहीं। कानपुर की सड़कों पर अब नई सुविधा मिल रही है, गुंडई पैकेज, और इसमें आपको मिलेगा सड़क के बीच में गाड़ी रोककर फूल खरीदने का फ्री शो, जाम का एक्स्ट्रा बोनस और ऊपर से बंदूक की धमकी वाला मसाला। अब देखिए भैया, कानपुर के सीसामऊ विधानसभा में हमारे एक भाई ने फिल्मी एंट्री मारी। भाई साहब ने सड़क के बीचों बीच गाड़ी रोकी, ऐसा जैसे कि कोई सुपरस्टार रेड कारपेट पर उतर रहा हो। और फिर क्या हुआ, फूल खरीदने चले गए बिल्कुल आराम से। पीछे जाम में फंसे लोग तो मानो मूर्ख ही हों। और जब लोगों ने हॉर्न बजाना शुरू किया तो भाई साहब का दूसरा साथी नीला शर्ट में गुंडा मोड ऑन करके गाड़ी से निकला, हाथ में बंदूक लिए और शुरू कर दी गालू गलोच की फुल ऑन गूंज। और ये पूरा ड्रामा कहाँ हो रहा है? नजीराबाद थाने से सिर्फ पाँच सौ मीटर दूर, यानी पुलिस से दूरी नहीं, बस उनके घर के बाहर ही। और पुलिस वही हमेशा की तरह चुप्पी साधे हुए, जैसे कुछ देखा ही ना हो। यहाँ आचार संहिता लागू है, मगर सड़क पर दबंगों की आचार संहिता ज्यादा मजबूत लगती है। अब पुलिस आपसे पूछा गया कि क्या हो रहा है, तो उन्होंने भी जवाब दिया जांच जारी है। यानी मतलब भाइयों आप निश्चिंत रहे, वीडियो वायरल हो जाए, लोग परेशान हो जाए, बंदूक निकले, गाली बके, लेकिन पुलिस साहब जांच करेंगे धीरे धीरे आराम से। और जनता वो तो तमाशा देख रही है। एक तरफ दबंगई, दूसरी तरफ प्रशासन की खामोशी। कानपुर में ऐसा होना अब आम बात हो गई है, क्योंकि यहाँ आचार संहिता तो है मगर आचरण की चिंता किसी को नहीं है। ब्यूरो रिपोर्ट, crime tak.